स्पोर्ट्स तक एजेंडा पर आपका स्वागत है और आज एजेंडा पर जो हम पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं वो ये है कि सिर्फ 16 मैच रह गए हैं 2019 का जो वर्ल्ड कप है उससे पहले भारत के पास। लेकिन उन 16 मैचों में जो परेशानियों का सबब बन गया है विराट कोहली के लिए, पिछला मैच टाई हुआ, गेंदबाजी वहाँ पर एक्सपोज हुई, थोड़ा सा एक्सपोज ये भी हुआ कि महेंद्र सिंह धोनी उतने इफेक्टिव नहीं है। वो सवाल आपका छठा बॉलिंग ऑप्शन नहीं था, वो एक सवाल। तो ये काफ़ी सवाल हैं जो इंडिया को फिगर आउट करने हैं 2019 वर्ल्ड कप से पहले। उस पर आपकी भी राय लेंगे, आप अपने कमेंट्स करिए, आप भी बता सकते हैं कि कहाँ पर क्या कमियाँ हैं या क्या वहाँ पर सुधार हो सकते हैं। राहुल सर साथ में हैं, अनिल सर साथ में हैं, हम डिस्कस करेंगे और एनालाइज करेंगे किस तरीके से एक बेहतर टीम हो सकती है हमारी।
सही बात है।
नो डाउट चैंपियन खिलाड़ी हैं, लेकिन हमने वो भी देख लिया कि कुछ कुछ जो फैक्टर्स हैं वो भारी पड़ सकते हैं आपको जब आप क्रूशियल मैच खेल रहे होंगे या किसी बड़ी टीम के साथ खेल रहे होंगे।
बिल्कुल नहीं आ, सही बात है। और आ, मुझे लगता है तीन चार चीज़ें हैं जो आपको आ, देखनी पड़ेंगी जो एड्रेस करनी पड़ेंगी। एक ऑफ कोर्स जो प्राइमरी कंसर्न है वो आपका है महेंद्र सिंह धोनी आ, का जो कंसिस्टेंटली जो फेल हो रहे हैं बैटिंग में बैटिंग ए। दूसरा ये है कि आपको अभी अपना मिडिल ऑर्डर जो है वो आपको फिक्स करना है सेट करना है कि आपको क्योंकि काफ़ी लोग अभी भी ट्राई हो रहे हैं और उनमें आपको उस उस लिस्ट को थोड़ा प्रून करना पड़ेगा उसमें कम कम करने पड़ेंगे उसमें। और तीसरा ऑफ कोर्स मुझे लगता है कि आपका दो बेहतरीन गेंदबाज हैं आपके पास भुवनेश्वर और बुमराह के रूप में। पर बेंच स्ट्रेंथ जो है हमारी पेस अटैक की specially one day one day limited overs में वो देखना पड़ेगा आपको कि क्या वो कर सकती है उनकी एब्सेंस में डेथ बॉलिंग एक कंसर्न है वो ये मुझे लगता
देखिए मनोज, आपने पिछले एक महीने में 25 पिछली तारीख और कल 24 तारीख, एक महीने में दो कमज़ोर कही जाने वाली विरोधी टीमों के खिलाफ टाई मैच खेला है।
टाई
मतलब आप उस बॉर्डर लाइन को पार नहीं कर पाए। एक बार खुद जब बल्लेबाजी कर रहे थे तब, एक बार जब गेंदबाजी कर रहे थे तब। ज़ाहिर सी बात है कि ये कोई शाबाशी वाली तो बात है नहीं। जिस मैच में विराट कोहली ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, उनको जीत का तोहफा तब मिलना ही चाहिए था। और लेकिन जीत के तोहफे आपको खैरात में तो मिलते नहीं। जिस टीम में टॉप तीन बल्लेबाज वर्ल्ड के पाँच टॉप बल्लेबाजों में से हैं, वो टीम दो बार कमज़ोर विरोधियों के खिलाफ वो बॉर्डर लाइन क्रॉस नहीं कर पाई, चिंता का विषय है। चिंता का विषय ये भी है कि वर्ल्ड कप आपके सामने है, क्या वाकई इस मध्यक्रम के साथ, चलिए गेंदबाजी तो दुरुस्त हो जाएगी, बुमराह आ रहे हैं, भुवनेश्वर आ रहे हैं, और इंग्लैंड में जब वर्ल्ड कप की हम बात कर रहे हैं तो कंडीशंस भी थोड़ा गेंदबाजों के फेवर में रहता है, तो गेंदबाजी शायद आपकी कमज़ोर कड़ी साबित ना हो, लेकिन क्या वाकई ये मध्यक्रम आपका, आपकी नाव पार लगा सकता है?
हम्म
बहुत बड़ा सवाल है। ये कितने प्रयोग हुए हैं पिछले दिनों में नंबर चार के लिए, नंबर छः के लिए, इतना ट्राई कर लिया, और जो बचे हुए सोलह मैच हैं, क्या सोलह मैच सेट कर पाएँगे?
बहुत खिलाड़ी ट्राई किए हैं।
अब तो लगता है कि तोते उड़ रहे हैं हाथ से, तोते ही उड़ रहे हैं। जाहिर सी बात है कि धोनी की जैसे इन्होंने बात की, मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि धोनी कभी भी फॉर्म में आ सकते हैं, लेकिन लेकिन
है कभी तो कोई भी आ जाएगा फॉर्म में।
तीन मैच ऐसे हुए हैं पिछले एक महीने के अंदर जिसमें दो बार टाई हुआ है, जब उनसे बड़ी पारी की उम्मीद हिंदुस्तान को थी। वो तीनों बार नाकाम रहे हैं। इस साल सत्रह मैच खेले हैं, एक बार भी फिफ्टी प्लस स्कोर नहीं है, तो चिंता तो बढ़ गई है। मुझे लगता है कि धोनी खुद भी असमंजस में होंगे कि अब मैं क्या करूं, वर्ल्ड कप सामने है। आ, मतलब हो, होता है ना कि ना निगलते बनता है कोई चीज़, ना उगलते बनता है, कि अगर वो छोड़ते हैं तो भी, अगर वो मान लीजिए कि संन्यास का फैसला करते हैं तो भी हर कोई कहेगा कि नहीं शायद ये ठीक नहीं था, वर्ल्ड कप सामने था, उनको वहाँ तक तो लेके जाना ही था। और वर्ल्ड कप तक जाते हैं तो इस फॉर्म के साथ जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके कप्तान को उतना भरोसा नहीं रहेगा अपनी जीत को लेकर। आप देखिए पिछले सालों में जितने लोग, जितनी टीमों ने वर्ल्ड कप जीता है, पिछला वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने जीता, न्यूजीलैंड अपने टॉप थ्री पे निर्भर कर रहा था, सिर्फ टॉप थ्री पे उनका पहले दूसरे ओवर में दो तीन उनके बल्लेबाज गए और उनकी टीम वहीं हार गई। 2007 वर्ल्ड कप में देखिए ऑस्ट्रेलिया के पास सातवें नंबर तक बल्लेबाजी थी, 2003 में भी उनका वैसा था, 1999 में भी उनका ऐसा था, माइकल बेवन सातवें नंबर छठे नंबर।
ग्यारह में इंडिया का मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर से बहुत कंट्रीब्यूशन थी।
एग्जैक्टली। और उन्नीस सौ तिरासी की ही बात कर लीजिए, भारत जो पहली बार वर्ल्ड चैंपियन बना था वो ऑलराउंडर्स की टीम थी, एक से लेके मतलब आठवें नौवें नंबर तक ऑलराउंडर्स थे। और आज आपके पास ऑलराउंडर्स तो छोड़ दीजिए, मध्यक्रम में मजबूत बल्लेबाज नहीं दिख रहे हैं, तो चिंता तो बहुत है भाई।
अतीत सर जुड़े हमारे साथ और अतीत सर आप देवधर ट्रॉफी आज गए थे कवर करने और जो एक सवाल उठ रहा है मध्यक्रम प्लस छठा बॉलिंग ऑप्शन तो आज केदार जाधव आप बात कर रहे थे कि वो खेल रहे थे वहाँ पर।
दो चीज़ें हैं अनिल ने जो कही, पहले मैं मध्यक्रम वाली बात करता हूँ। देखिए हाँ, इतना बड़ा देश है हमारा और बड़ी अचंभे की बात है कि आपको एक बैट्समैन जो नंबर चार के लिए और मिडिल ऑर्डर के लिए आपको मिल नहीं रहा है। आपको इतनी इतने समय से आप खोज कर रहे हैं, इतना बड़ा देश, इतना टैलेंट है आपके पास और वहाँ पर आपको मिल नहीं रहा है।
सही बात, एग्जैक्टली।
देवधर ट्रॉफी की बात करिए, आज शुभमन गिल ने बड़ा शानदार उन्होंने शतक जमाया और उनका इंटरव्यू आप स्पोर्ट्स तक पर जाकर भी देख सकते हैं। केदार जाधव की बात करें, आज सरप्राइज था क्योंकि पृथ्वी शॉ, उनका जो शोल्डर स्ट्रेन है वो उनका उनको बीसीसीआई ने एडवाइस कर दिया कि आप घर वापस चले आइए और नर्स करिए इंजरी को। आपकी ये जो शोल्डर का जो इंजरी है, जो आपने विजय हजारे में भी देखा जब उन्होंने हाफ सेंचुरी बनाई थी, कितना स्ट्रगल भी कर रहे थे वो, तो उनको रेस्ट करने के लिए बोला गया, उन्होंने एमआरआई भी करवाया था। केदार जाधव सरप्राइज थे, एक सिलेक्शन आज उनको इंडिया टीम में शामिल किया गया और केदार जाधव ने 25 गेंदों पर इकतालीस रन भी बनाए। उन्होंने जस्टिफाई किया अपनी फिटनेस, उन्होंने लगातार अपनी फिटनेस को जिस तरह से उनके सवाल हो रहे थे, हैमस्ट्रिंग उनको बहुत ट्रबल कर रही थी।
इधर इधर शिफ्ट कर
हमने जिस तरह से देखा कि वो लगातार अपनी जो हैमस्ट्रिंग से काफ़ी परेशान थे, लेकिन केदार यादव को टीम में शामिल किया गया, सरप्राइज सिलेक्शन। केदार यादव ने काफ़ी फिटनेस अपनी दिन का खेल शुरू होने से पहले मैदान के राउंड्स भी लगाए, उन्होंने रन भी बनाए 25 गेंदों पर इकतालीस रन, जिसमें छक्के भी थे और साथ ही साथ उन्होंने गेंद भी डाली।
ड्रिल्स वगैरह।
उसके बाद during the innings only, during the match only team announce होती है और उम्मीद यही करी जा रही थी कि शायद कोई ना कोई जो पानी लेके जाता है उन्होंने बता दिया होगा कि ये टीम है और इन इन लोगों के अश्विन भी खेल रहे थे वहाँ पर का तमाम काफ़ी और भी लोग थे दिनेश कार्तिक भी थे। तो लेकिन जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए केदार जाधव तो उनसे पहला सवाल ही किसी ने किया तो उन वो बड़े शौक में थे कि उनको नहीं पता था एक्चुअली कि मेरी सिलेक्शन नहीं हुई है।
एग्जैक्टली
और उसके बाद वो थोड़ा उभर नहीं पाए क्योंकि वो उम्मीद कर रहे थे कि मैंने तीन नेशनल सिलेक्टर्स थे आज के देवधर ट्रॉफी का मैच जो देख रहा देख रहे थे स्टेडियम के अंदर तीन नेशनल सिलेक्टर्स। तो उनको लग रहा था कि मैंने काफ़ी कुछ ऐसा कर दिया है जो सेलेक्टर्स को सेटिस्फाई कर सकता है और मुझे बाकी तीन जो वनडे मैच बचे हैं वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ शायद उसमें शामिल किया जाएगा।
उसमें
उन्होंने ये नहीं कहा जो कई एजेंसी से खबरें आ रही हैं कि I don't know why I have not been selected उन्होंने ऐसा नहीं कहा।
हम्म।
उन्होंने कहा I don't know that the team has been announced उन्होंने ऐसे कहा था। तो उनकी बात को तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है तो उसमें मत जाइएगा।
हम्म।
क्योंकि पहले ही करुण नायर और इतनी सारी सिलेक्शन कॉन्ट्रोवर्सीज हो गई हैं तो ऐसा उन्होंने नहीं कहा।
हाँ कंफ्यूजन हो चुका है।
लेकिन उसका वीडियो भी आप थोड़ी देर में स्पोर्ट्स तक पर देख लेंगे। मैंने फ़ोन से शूट किया था।
देखिए एक ना मतलब अतीत
लेकिन एक और चीज़ है देखिए आप केदार यादव आप तीन वनडे मैच बचे बचे हैं वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ आप खिलाइए आप मनीष पांडे भी हैं वहाँ पर।
हम्म।
अब मौका दीजिए उन खिलाड़ियों को जो जिनको आपको आपको 18 मैच थे इस टूर्नामेंट के शुरू होने से पहले इस सीरीज़ के शुरू होने से पहले बायलैटरल सीरीज़ से अब 16 बचे हैं।
हम्म
आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। आपने रखना है नहीं रखना है जिसको आप इतने लोग टेस्ट कर रहे हैं दिनेश कार्तिक कभी स्कीम ऑफ़ थिंग्स में है कभी नहीं है कभी श्रेयस अय्यर है कभी नहीं है कभी आ, आ, मनीष पांडे आ जाते हैं कभी आप केदार जाधव को भी आप गेंदबाजी का ऑप्शन जो बाकी बचे हुए हार्दिक पांड्या के ओवर होते हैं आप एज ए सिक्स बॉलर आपको उनको यूज़ करना है तो आप फाइनलाइज कीजिए।
सही बात।
मेरे ख्याल से सिलेक्टर्स ही कंफ्यूज लॉट है उनको समझ में नहीं आ रहा कि वो कर क्या रहे हैं। या I am sure पता नहीं अब टीम मैनेजमेंट से उनकी क्या फीडबैक है क्या वो चाहते हैं उनका गोल क्या है। और दूसरी चीज़ जो है ये तो होगी मिडल मिडल ऑर्डर की।
हम्म।
आपने कल देखा हमारे गेंदबाज प्रॉब्लम है।
वही।
गेंदबाज प्रॉब्लम है मिडल ऑर्डर तो चलिए हमारे विराट कोहली साहब हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि एक ऐसा बल्लेबाज है हमारे जो लगातार बचा रहा है टीम को कितने टाइम से बचा रहे हैं और लगा, अकेले खड़े होते हैं।
अकेले खड़े हो जाते हैं।
रोहित शर्मा बना देते हैं रन टॉप ऑर्डर बना देते हैं शिखर कभी बना देंगे।
शिखर धवन।
लेकिन गेंदबाज गेंदबाज आपको डिसअपॉइंट कर रहे हैं। आप वेस्ट इंडीज़ की टीम भी ठीक है आप उनको इंटरनेशनल टीम है इतना बिल्कुल नहीं सोच सकते कि वो बिल्कुल ही ख़राब प्रदर्शन करेंगे। कभी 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 ना कभी तो उन्होंने अच्छा प्रदर्शन करना ही था।
लेकिन बैक टू बैक मैच में 300 प्लस
लेकिन अब उसकी सज़ा अब सज़ा क्या है या अब आगे उनका जो प्लान है फॉरवर्ड प्लानिंग है क्या पता शमी को उन्होंने बोला हो कि आपको टेस्ट क्रिकेट के लिए भी
हम्म।
रेस्ट दिया जाए।
फिट रहना है। अब लोग कह रहे हैं कि शमी को निकाला तो उमेश यादव जो उनकी भी पिटाई हुई तो उनको क्यों नहीं?
हाँ पिटाई हुई।
तो आ, क्लैरिटी नहीं है कुछ और आपको जो चीज़ जो चीज़ ठीक करनी है उस चीज़ को ठीक करने में नहीं लगे हैं आप। आप ऐसी ऐसी जगह चेंजेस कर रहे हैं जहाँ पर जो चीज़ आपको अगर करनी है एक्सपेरिमेंट या जी जो चीज़ आपको तय करनी है जो चीज़ आपको जो जहाँ से लीकेज हो रही है उसको रोकना है वहाँ पे आप उसको रोक नहीं रहे हैं तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि कितने मैच बचे हैं और क्या होगा?
मनोज मतलब एक कहावत है और अगर आपको कहावत नहीं पता है तो आप नोट कर भी लीजिएगा। <laughs> एक तो कड़ैला दूसरे नीम चढ़ा। कड़ैला ऐसे ही कड़वा होता है और नीम पे चढ़ गया तो और ही उसकी कड़वाहट सोचिए सिलेक्टर्स के बारे में।
हम्म।
एक तो आपको मध्यक्रम के लिए ढंग के खिलाड़ी मिल नहीं रहे चौथे नंबर पे कौन होगा, छठे नंबर पे कौन होगा, पाँचवें नंबर पे कौन होगा। और जो ढंग के खिलाड़ी आपको मिलते हैं, जैसे केदार जाधव की बात हो रही थी, उनको आप नज़रअंदाज कर देते हैं। मतलब नज़रअंदाज। छठे नंबर पे मतलब एक तरह से श्योर माना जा रहा था, विक्रांत सर भी यहाँ पे बैठते थे, उनका छठे नंबर पे केदार जाधव ने तो अपना वर्ल्ड कप के लिए नाम लिखा ही लिया तकरीबन तकरीबन तकरीबन, क्योंकि वो गेंदबाजी भी करते हैं, चतुर चतुराई भरी गेंदबाजी करते हैं और उनके पास स्ट्रोक्स भी हैं।
हम्म। गेंदबाजी भी करते हैं।
उन्होंने कुछ मैचेस में इंडिया को जिताया भी है अपनी बल्लेबाजी के दम पे।
फिनिश किया है मैचेस।
तो उस बल्लेबाज को जिसको आप वर्ल्ड कप में ले जाने के लिए देख रहे हैं, जो अब देखते रहे हैं अभी हाल फ़िलहाल तक, उसको वेस्ट इंडीज के खिलाफ छुपा के रखना था क्या? मतलब कुछ समझ में नहीं आया।
नहीं ठीक है अगर उनकी फिटनेस के इशू थे जो हैमस्ट्रिंग उनकी बार बार हो रही थी
तो फिर उन्हें आज का मैच भी नहीं खेलना
अब तो फिट है
तो वो
चाहिए।
ना वो।
उनको आपने बुलाया और उनको आपने फिटनेस प्रूव करने के लिए मौका दिया उन्होंने रन बनाए उन्होंने गेंदबाजी भी करी फिर उसके बाद आप नहीं चूज़ करते हैं तो फिर क्लैरिटी नहीं है मैं वही बोल रहा हूँ सब।
हम्म। क्लियरिटी नहीं, क्योंकि अगर कंसर्न था फिटनेस को तो उनको आज का मैच बुलाना ही नहीं चाहिए था खिलाने के लिए।
सही बात।
प्लस सर हम बात करें लगातार नंबर चार की, लेकिन अंबाती रायडू ने फिर भी और जो ऑप्शंस ट्राई किए गए उनसे अच्छा परफॉर्म किया है। विराट ने उनको बैक भी किया है, प्लस काफी खुश भी हैं। कल भी उन्होंने उनसे बात हुई तो विराट ने यही कहा कि अंबटी अच्छे प्लेयर हैं। धोनी ने भी चेन्नई सुपर किंग्स के लिए जब वो खेले थे यही कहा कि स्पिन को भी अच्छा खेलते हैं और पेस को भी अच्छा खेलते हैं। तो नंबर चार स्लॉट आपको लगता है कि अभी अंबाती रायडू उन्नीस के लिए
अभी तो हो ही रहा है। अभी तो बिल्कुल वो अपना अपने नाम करते जा रहे हैं। अब बात तो वही है ना कि अभी सब लोग कहेंगे कि घर पे हो रही है आप घर के शेर हैं आप बाहर ऑस्ट्रेलिया जाएँगे वहाँ क्या होगा इंग्लैंड में जाकर क्या होगा। लेकिन एज ऑफ़ now तो अंबाती रायडू ही फ़र्स्ट चॉइस बनते जा रहे हैं। अब बचा नहीं है टाइम सोलह मैच और हैं तो अब उसके बाद भी आप कब तक एक्सपेरिमेंटेशन करते रहेंगे?
ना एक्सपेरिमेंटेशन का टाइम रहेगा।
लेकिन आप देखिए, ग्रेट टीमों का नंबर चार बल्लेबाज भी हमेशा ही दुनिया में टॉप ही रहा है। रायडू ने जीवनदान मिलने का मौका भुनाया, अर्धशतक जमाया, लेकिन जब आपको जीवनदान मिले, एक नहीं मतलब एक हाफ़ चांस था, दो दो एक तरह से आपको जीवनदान मिले, तो उसके बाद अब प्रेशर कुछ नहीं था।
हम्म।
एक छोर पे आपको विराट कोहली दबंग बल्लेबाजी कर रहे थे, आपको एंकर इनिंग खेलनी थी, आप वहाँ भी लाइन क्रॉस नहीं कर सके। और उसके बाद तो जो हुआ वो तो खैर हॉरर शो था। विराट कोहली मतलब वहाँ से टॉप गियर में नहीं गए होते तो शायद भारत 300 पार भी नहीं कर पाता।
तीन सौ पार भी नहीं कर पाता।
आप कह सकते हो कि पिच बहुत आसान खेली, जैसा विराट ने कहा कि बाद में आसान खेली, ड्यू फैक्टर भी था, सब कुछ भी था, लेकिन पिच इतनी भी मुश्किल नहीं थी शुरू में बल्लेबाजी करने के लिए।
हम्म।
उसी पिच में बल्लेबाजी कर रहे थे ना विराट।
हम्म।
माना कि उनके स्टैंडर्ड में और बाकियों के स्टैंडर्ड में बहुत फ़र्क है। अतीत ने भी एक बात कही कि इतने बड़े देश में नंबर चार का बल्लेबाज आप नहीं सोच ढूंढ पा रहे हो। विराट कोहली ने कल वेस्ट इंडीज़ की तारीफ करते हुए कहा, उनके जिन दोनों बल्लेबाजों ने बिल्कुल कि क्या ज़बरदस्त स्ट्रोक मेकर्स हैं और अपने मैच पे रुख बदलते हैं अपने दम पे।
शे होप और हेटमायर। हम्म।
एक एक तो छोटे छोटे देशों का कैरेबियाई द्वीप है, वहाँ पे मतलब दिल्ली की जितनी जनसंख्या है ना, उतनी जनसंख्या उनके सारे को मिला देंगे तो भी नहीं होगा।
हम्म।
और उनके सो कॉल्ड टॉप बल्लेबाज और टॉप गेंदबाज इस सीरीज में खेलने नहीं आए, उसके बावजूद वो उनकी नाक में दम के उनके यहाँ सिस्टम भी नहीं है कि सिस्टम उनको नर्चर कर रहा हो, उसके बावजूद भी उनके खिलाड़ी आते हैं और दिखा के जाते हैं।
नाक में दम करके रखा हुआ है। हम्म। हम्म।
और आपका सौ करोड़ लोगों का मुल्क वाकई जहाँ पे हर बच्चा बच्चा क्रिकेट खेलता है, आपको समस्या सुलझाने वाले बल्लेबाज नहीं मिल रहे, क्या मतलब कि खिलाड़ी है ही नहीं या फिर आपका सिस्टम नहीं है? जाहिर सी बात है कि जो भी खिलाड़ी आया है ना आज तक, उनमें से बहुत कम है जो सिस्टम की वजह से आए हैं। डिस्पाइट द सिस्टम ज़्यादातर आए हैं। वो अपने दम पे ही, अपनी लगन से, अपने कमिटमेंट से, अपने मेहनत से, अपने अनुशासन से, सब कुछ अपने अपने से। ऑस्ट्रेलिया के सिस्टम की एक बार दाद दी जाती थी ना कि वो खिलाड़ियों को डोमेस्टिक लेवल से तैयार करते हैं, देखते हैं, आगे बढ़ाते हैं।
हम्म।
यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे सिस्टम के नाम पे आपके पास दो महीने चलने वाला एक आईपीएल है बस। नीचे जो घरेलू क्रिकेट है उसका स्टैंडर्ड आप देख ही रहे हैं।
चलिए, आपने सौ करोड़ लोगों की बात करें तो सौ करोड़ में से कुछ लोग हमारे साथ जुड़े हैं, उनके सवाल ले लेते हैं।
जल्दी जल्दी सवाल ले लो आप। कई लाख है हमारी फैमिली में।
कवन शाह है वो कह रहे हाँ कवन कवन।
कंवल शाह, कवन कवन शाह का सवाल है।
वो कह रहे हैं Dinesh Karthik is more mature than Rishabh Pant we should give DK one more chance and if we and if we need a lower order Hardik Pandya और केदार जाधव।
कवन शाह का सवाल है, वो कह रहे हैं कि दिनेश कार्तिक मैच्योर्ड खिलाड़ी हैं, लेकिन वो कंपैरिजन शायद गलत कर रहे हैं, वो ऋषभ पंत से उनको कह रहे हैं उनकी जगह पर
अभी तो मैं आज मिला भी था इनफैक्ट दिनेश कार्तिक से भी मिला, उनकी टीम हार गई थी। लेकिन वही चक्कर है कि इतनी कमबैक्स दिनेश कार्तिक ने करी हैं तो सब लोग उम्मीद करें कि एक और कमबैक उनकी होगी। और लेकिन अभी अगर वनडे फॉर्मेट की बात करें तो आपके दूसरे विकेट कीपर तो ऋषभ पंत हैं।
ऋषभ पंत बट कार्तिक ने शायद उतना कुछ गलत नहीं किया था कि उन्हें टीम से ड्रॉप किया जाए।
थर्टीज उन्होंने तो ये है कि लोग कह रहे हैं कि उन्होंने बड़ी नॉक नहीं खेली एशिया कप में, एक निदाहास ट्रॉफी की बात करते हैं, लेकिन वो थर्टीज फोर्टीज तो उन्होंने मारे थे। अब वो यही प्रॉब्लम है कि हम सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो फिनिश करें गेम को, फिनिशर की बात कर रहे थे, कभी कभी नहीं भी होता, लेकिन वही बात है कि अब
हाँ।
कुछ भी हो सकता है अभी पता नहीं अब सिलेक्टर्स की सोच क्या है।
बस सच में समझ में नहीं आता, समझ में नहीं आता कि आपका वर्ल्ड कप सामने world cup world cup world cup की बात, या तो सपना देखना छोड़ दीजिए। अब मान लीजिए ठीक है, हर सीरीज, हर टूर्नामेंट, हर एक मैच के सब
शायद हमें पंद्रह चैंपियन बिल्कुल फाइनलाइज करने होंगे जो कोई भी हर कोई एक पंद्रह उसमें मैच विनर हो जो मैच जीता है।
एग्जैक्टली, बिल्कुल। और आपके प्रयोगों का सिलसिला ही नहीं थम रहा है।
ये नहीं होना चाहिए कि आपके पास Bhuvneshwar Bumrah one of the best in the world उसके बाद आपके पास तीसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है कि उनको कोई इंजरी हो या कभी रेस्ट देना हो तो आपके पास बैकअप में जो उतना उस लेवल का खिलाड़ी नहीं है जो शायद दिख रहा है अभी।
मंजिल तो आपको नजर आ रही है कि वर्ल्ड कप है, ट्रॉफी है, लेकिन वहाँ तक पहुँचने का रास्ता ही नहीं समझ में आ रहा है। कभी इस गली से जाना है, कभी उस गली से जाना है, कभी तीसरी गली, कभी चौथी गली को छोड़ के पांचवी गली से जाना है। तो ऐसे कैसे होगा? मतलब ये समस्या बहुत बड़ी है। मतलब इतने सारे लोग उम्मीद लगा के बैठे होते हैं वर्ल्ड कप। माना कि वर्ल्ड कप ही एक मात्र ट्रॉफी नहीं होती है जिसको आप जीत लें तो अल्टीमेट, अल्टीमेट तो है, लेकिन कि वही सब कुछ है। लेकिन यार मतलब जिस मुल्क के पैसे से वर्ल्ड क्रिकेट चल रहा है, जिस मुल्क में आके दो महीने दुनिया भर के क्रिकेटर रहते हैं, उस मुल्क की टीम से तो पूरी दुनिया उम्मीद करती है कि आप वर्ल्ड कप तक जाएँगे। लेकिन आप क्या उम्मीद करके रोज प्रयोग कर रहे हैं, आप क्या उम्मीद करके खिलाड़ियों को आजमाते हैं फिर उनको छोड़ देते हैं, समझ से परे की बात है।
सुनील सवाल बताइए।
हम्म, किशन कह रहे हैं कि शुभमन गिल को हम मिडिल ऑर्डर में ट्राई कर सकते हैं वर्ल्ड कप से।
वो सब नए खिलाड़ी आएँगे, आज नहीं तो कल आएँगे, अभी तो नहीं लेकिन हाँ आएँगे।
किशन किशन का सवाल है सर आज आप शुभमन गिल की बात करते हैं वो कह रहे हैं शुभमन गिल के लिए मौका।
आ, अब वही बात है कि उन्होंने कल कहा भी मेरे इंटरव्यू जो मैंने किया था उसमें कहा कि हर खिलाड़ी का ड्रीम होता है वर्ल्ड कप खेलना एंड uh, मौका मिलेगा तो मैं भी करना चाहता हूँ लेकिन मैं हार्डवर्क करता रहूँगा वो क्या कह सकते हैं इससे ज़्यादा। लेकिन 2019 वर्ल्ड कप से पहले शुभमन को अचानक से लेके आना तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब ये है कि उससे पहले अगर आएँगे तो शायद पृथ्वी शॉ आएँगे क्योंकि उनको काफ़ी बात चल रही थी कि पृथ्वी शॉ को वनडे में घुसाने की तैयारी की जा रही है इसलिए अभी उनको यहाँ पर देवधर ट्रॉफी में भी खिलाया गया। अनफॉर्चुनेटली जो उनकी इंजरी विजय हज़ारे से चल रही थी तो वो अब थोड़ी एग्रावेट हो गई है तो अब ऐसा लग रहा था कि शायद उनको अगले तीन मैचेस में मौका भी दिया दिया जा सकता है।
वो थोड़ा बढ़ गई।
अब कितना सच है ये तो अंदर की बात कोई नहीं जानता लेकिन उसमें यह भी है कि आप रोहित शर्मा और शिखर धवन की जगह आप किसको फिर बाहर निकालेंगे? अगर पृथ्वी शॉ खिलाएँगे तो एज एन ओपनर खिलाएँगे आप।
हम्म।
और अभी तो वर्ल्ड कप तो है तो वही है अभी तो रोहित
नहीं, वर्ल्ड कप की बात नहीं है।
हाँ अभी तो
एक बात मैं लिख के दूँ मनोज, आपको लिख के रख लीजिए, जहन में लिख के रख लीजिए, वर्ल्ड कप इंडिया जीते, वर्ल्ड कप इंडिया हारे, नतीजा चाहे जो रहे, वर्ल्ड कप के ठीक बाद आपके, आपकी टीम में ठीक बाद आपकी टीम में सारे ये
शर्मा और शिखर धवन ही वो तो आना ही है सारे यंगस्टर्स सारे यंगस्टर्स आएँगे।
थ्री सिक्सटी डिग्री।
जो नए खिलाड़ी, हुआ क्या था 2011 का वर्ल्ड कप याद है ना, 2011 वर्ल्ड कप के एक डेढ़ साल के अंदर तमाम चेंजेस हो बदल गई थी ना, वो उनका आखिरी मौका था।
पूरी टीम बदल गई। हम्म।
शुक्र से, भगवान की कृपा से और उनकी मेहनत, लगन, किस्मत सबसे इंडिया ने वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप जीत लिया। वर्ल्ड कप जीतने के बाद सारे खिलाड़ी ऐसे ऐसे बदल गए। उसमें महान सचिन तेंदुलकर थे, वीरेंद्र सहवाग भी थे, गौतम गंभीर थे। जब वैसे खिलाड़ी को भी इंडिया ने कैरी फॉरवर्ड नहीं किया, ये सोचते हुए कि 2015 के वर्ल्ड कप तक शायद ये नहीं चल पाएँगे।
नया टैलेंट है अंडर 19 का जो भी आ रहा है इंडिया ए के लिए जो खेल रहे हैं
तो ये जितने भी नए खिलाड़ी हैं सब सब आएँगे।
सुनील
वो आएँगे बारी
और
अगला सवाल।
बारी करके आएँगे।
यही आपकी होप भी है शायद।
हम्म।
गुरमीत कह रहे हैं कि रहाणे इतने मतलब एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, उनको क्यों नहीं ट्राई कर रहे?
हाँ।
गुरमीत रहाणे।
लंबा वक्त हो गया रहाणे को खेले हुए वनडे फॉर्मेट में।
बात रानी की क्वालिटी की नहीं है।
फेब्रवरी में खेले थे मेरे ख्याल से लास्ट।
साउथ अफ्रीका लास्ट तो खेले थे जहाँ पे चार पे उन्होंने स्टार्ट अच्छा किया।
बात है कि उनको आजमा के छोड़ दिया आप अब फिर क्या करोगे?
हाँ। और शायद रहाणे को मेरा ये मानना है कि रहाणे ने खुद भी अपॉर्चुनिटीज़ वेस्ट करी जो उन्हें मिली उन्होंने ज़्यादा कैपिटलाइज नहीं किया उन पर जो उनको मौके मिले थे। सुनील सवाल।
विक्रम पूछ रहे हैं कि श्रेयस अय्यर और कृणाल पांड्या क्यों नहीं आ रहे टीम में, जबकि इतना अच्छा खेल रहे हैं।
विक्रम का सवाल है कि श्रेयस अय्यर और कृणाल पांड्या।
दोनों खेल रहे हैं दोनों दोनों खेल रहे हैं अभी देवधर ट्रॉफी।
पूरी नई टीम आनी है आपको। कहा तो वर्ल्ड कप के ठीक बाद पूरी श्रेयस अय्यर भी होंगे
कुणाल को तो नहीं मतलब श्रेयस तो कप्तानी कर रहे
कृणाल पांड्या।
कृणाल पांड्या भी होंगे सब
हैं।
हाँ श्रेयस कैप्टनसी।
आएँगे।
सुनील प्रश्न अगला प्रश्न।
अर्पित कह रहे हैं कि शमी क्यों बाहर हो गए अगले मतलब
अर्पित का सवाल।
कोई रीजनिंग नहीं दी है टीम मैनेजमेंट ने। अब ये भी हो सकता है कि अर्पित की क्या पता उनको, क्योंकि टेस्ट के लिए आपको फ्रेश रखना है।
जबकि अच्छा नहीं जा रहा।
आप भुवी बुमराह शमी अगर आप खिलाते हैं, अब उमेश ने भी आप ला, लास्ट टेस्ट मैच में देखिए उन्होंने जो टेन विकेट हॉल लिया था उन्होंने। तो अब जो अपनी पेस बैटरी है ऑस्ट्रेलिया में उनको सबको पेस बॉलर्स को सबसे ज़्यादा मौका आगे मिलेगा। तो अब अगर क्या निगल है उनको रेस्ट दिया गया है, ड्रॉप किया गया है, क्या वजह है और आगे का सोच के फ्यूचर प्लानिंग को देखते हुए किया गया है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं आया है सिलेक्शन कमेटी से। सीधा थोड़े एक्सपेंसिव भी साबित हो रहे थे वो अभी वनडे फॉर्मेट में, तो अभी कोई वजह नहीं दी गई है उनकी, एग्जैक्ट वजह नहीं दी।
कल उन्होंने लेकिन उनचासवां ओवर बहुत ज़बरदस्त किया।
हाँ पेनल्टीमेट ओवर सिर्फ़ शायद छह रन दिए थे।
छः रन दिए थे।
यॉर्कर्स भी कंसिस्टेंटली हिट करी।
अगर उन्होंने वो ओवर सिर्फ़ छः रनों में नहीं निकाला होता तो इंडिया हार जाती है मैच।
तो हाँ इंडिया मैच हार जाते। बिल्कुल।
शायद पता नहीं सिलेक्टर्स के दिमाग में क्या चल रहा है, उनकी सोच क्या है, समझ क्या है, ये नहीं पता। लेकिन शायद ये भी हो सकता है कि उन्होंने सोच लिया हो कि तीसरा हमारा जो तेज गेंदबाज होगा वो शमी होंगे, हमने उनको ट्राई कर लिया टेस्ट कर लिया, अब उनको टेस्ट खेलने दो।
और उन्होंने पहले सोचा हो कि पहले दो में इनको खिलाना और बाकी तीन में उनको लेके आना है भुवी बुमराह को वापस।
लेकिन आपने अगर ये भी सोच भी लिया कि वर्ल्ड कप के लिए चलो इनका भी हम नाम लिख के रख लिए हैं डायरी में, या ये जाएँगे वर्ल्ड कप में। 2015 वर्ल्ड कप में बेहतरीन गेंदबाजी की थी मोहम्मद शमी ने, सत्रह अठारह विकेट कुछ थे उनके, मतलब
उमेश ने भी खैर पंद्रह में अच्छा किया था।
बिल्कुल। तो शायद उनका नाम सोच लिया, लेकिन अगर आपने सोच लिया है तो उनको फिर खिलाओ ना, फिर आगे मैच प्रैक्टिस दो ना फिर उनको, ये थोड़े घर बैठ के पता
बिल्कुल। उनको जितना ज़्यादा से ज़्यादा खिलाया जाए वही।
एग्जैक्टली पंद्रह की
सुनील सवाल।
अल्ताफ कह रहे हैं
जगह सोलह की भी तो टीम हो सकती थी, आपने चौदह की जगह पंद्रह की टीम की, इसको सोलह की भी कर लेते, फिर क्या फ़र्क पड़ता था, या तो चौदह की रहने देते।
हम्म।
सो हाँ तो अठारह उन्नीस भी जाती है आपकी, विदेश तक
अठारह उन्नीस भी होती है अब तो।
इंग्लैंड की।
जाती है अठारह उन्नीस, सो
अल्ताफ कह रहे हैं कि खलील को वर्ल्ड कप तक भरपूर मौके देने चाहिए because world cup नजदीक।
बिल्कुल देना चाहिए,
अल्ताफ का सवाल है कि खलील अहमद उनको वर्ल्ड कप तक जितने ज़्यादा मैचेस हो सके उन्हें उतने खिलाने चाहिए, ताकि जो हम बात करें लगातार कि भुवी बुमराह तो हैं, लेकिन थर्ड सीमर अभी हार्दिक पांड्या चलिए इंजर्ड है, वरना वो थर्ड एक ऑप्शन ज़रूर रहते हैं कि सीमिंग हाँ ऑलराउंडर के।
लेकिन ऑलराउंडर के रूप में रहेंगे वो। हाँ
लेकिन अगर आपको जहाँ पे तीन out and out fast bowlers खिलाने हो, वो तीसरा कौन होगा ये शायद अभी तक पता नहीं है।
और लेफ़्ट आर्मर है, लेफ़्ट आर्मर तो ऑब्वियसली हमेशा एक प्रेफरेंस रहती है आपकी।
बिल्कुल।
लेट्स होप अब जो जो भी मौके मिल रहे हैं वो भुनाएँ। मेन तो यही है कि और किसी को नहीं, उनको खुद करना पड़ेगा। और अगर वो करते रहेंगे तो उनको कोई रोक नहीं सकता खेलने से।
फनी जोन कह रहे हैं कि सुरेश रैना क्यों बाहर है?
फनी जोन कह रहे हैं सुरेश
फनी जोन
फनी जोन अनफॉर्चुनेटली सुरेश का बल्ला भी थोड़ा चल नहीं पा रहा, हालाँकि उन्होंने बहुत अचीव किया अपने करियर में एंड बहुत बड़ा उनका अच्छा शानदार करियर रहा है।
रैना क्यों बाहर?
लेकिन वही बात है कि अभी जो है
हर खिलाड़ी का टाइम होता है भाईजान। सुरेश रैना ने 2007 का वर्ल्ड कप भी खेला 2011 के वर्ल्ड कप जीत वाली टीम के हिस्सा थे 2007 में जो वर्ल्ड टी ट्वेंटी हम जीते उसमें हिस्सा थे। अब एक तरफ़ तो आप कहते हैं कि शुभमन गिल को ट्राई कीजिए, एक तरफ़ कहते हैं पृथ्वी शॉ को ट्राई कीजिए, एक तरफ़ कहते हैं कि युवराज सिंह को भी ले आइए, फिर रैना को भी ले आइए। तो ठीक बात है, जिसको भी लाए, जो भी बेहतर खेल रहा हो, जो भी आपको लगता है कि आपको वर्ल्ड कप जिता सकता है, आप उसको लाइए, लेकिन जिसको भी लाइए उसके साथ कंसिस्टेंट तो रहिए। केदार जाधव के ही देखिए, मतलब जब वो फिट हो गए हैं आप, तो उनको तो रखना चाहिए था टीम में, या तो दिमाग से निकल गया, लेकिन पाँच लोग जब बैठ के चर्चा कर रहे होंगे तो दिमाग से कैसे कोई खिलाड़ी निकल सकता है?
हम्म।
या तो उनके दिमाग से निकल गया, या तो फिर जो
और जब उन्हें बुलाया गया है जब इतना सब कुछ जैसे अतीत सर ने बताया कि देवधर ट्रॉफी में उनको खिलाया जा रहा था फिर तो दिमाग से निकलने वाला सवाल शायद पैदा ही नहीं होता क्योंकि पता ही है सेलेक्टर्स को भी पता है कि वो यहाँ खेल रहे हैं अपनी फिटनेस टेस्ट कर रहे हैं।
बिल्कुल, और फिर आगे का आपने जब सोचना है तो खिलाओ ना उनको। वही तो जैसे अनिल भी कह रहे थे कि अगर खिलाओगे नहीं तो पता कैसे चलेगा। Match practice is best practice, और अगर आप उनको खिलाते रहोगे तो आगे और ऑस्ट्रेलिया दौरा है, अब अब सीधा आप ऑस्ट्रेलिया के लिए सिलेक्ट करोगे, आपने यहाँ पर करा नहीं है, खिलाया नहीं है, समझ में नहीं आता अभी क्या क्या सोच है।
हम्म।
शेखर कह रहे हैं कि अगर वर्ल्ड कप जीतना है तो जितना यंग टैलेंट को मौका देंगे उतना वर्ल्ड कप।
शेखर जी
शेखर का कहना है उनका मानना यह है कि शायद कि यंग टैलेंट को ज़्यादा से ज़्यादा मौके देने चाहिए वर्ल्ड कप जीतना
गाड़ी स्टेशन से
शेखर जी वही
है।
छूट चुकी है दोस्त,
प्रॉब्लम है ना यंग टैलेंट को अभी जिन्होंने नहीं खेला इंडिया के लिए, अगर आप उनको लेकर आएँगे एकदम से और वो भी ऑस्ट्रेलिया में लेकर आ गए, खुदा ना खास्ता नहीं चले तो फिर आगे के लिए आपकी प्लानिंग जो है, अब मेरे ख्याल से एक खाका <clears throat> सॉरी वो तैयार हो चुका है, सिर्फ एक दो जगह जो है जिनको लेके कंसर्न
एकदम से लाएँगे।
लेकिन ये जो एक दो जगह है,
है। चार नंबर भी आपकी वो अब अगर रायडू सीमेंट कर रहे हैं अपने लिए, उन्होंने रन बना रहे हैं, तो वो वही वही प्रॉब्लम हो रही है अब।
ये जो एक दो जगह है वही तो सारा खेल है।
ये है कि
प्लेइंग इलेवन तो फिर भी ठीक है शायद बड़ा सवाल है कि आपके पंद्रह जो होंगे उसमें जो आपके रिजर्व जिन्हें कहते हैं कि एक स्टार्टिंग इलेवन होती है जो चार आपके बेंच पे हैं उसमें भी वही क्वालिटी शायद चाहिए होगी।
हाँ
अगर वो क्वालिटी नहीं तो एटलीस्ट उनके एट्टी परसेंट तो हो अगर आपको वर्ल्ड कप जीतना है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
सुनील सवाल।
लखन शर्मा कह रहे हैं धोनी का फॉर्म चिंता की बात है और वो सिर्फ विकेट कीपिंग के दम पर टीम में रहना <clears throat> शायद उनके लिए सही नहीं है क्योंकि वर्ल्ड कप नजदीक है और शुरू के तीन बल्लेबाजी हमेशा नहीं रन बना सकते।
लखन शर्मा। लखन शर्मा परेशान है जिस तरीके से सभी परेशान है कि महेंद्र सिंह धोनी का जो बल्ला है वो थोड़ा खामोश हो गया है और अगर वर्ल्ड कप जीतना है तो उन्हें बल्ले के साथ एक अच्छा प्रदर्शन करना ही होगा क्योंकि वो क्रूशल होंगे। उनका मानना है कि हमेशा आपको टॉप तीन के बल्लेबाज मैच नहीं जिताएँगे।
और हम सब कहते थे वक्त दीजिए उनको, जैसे मतलब more to more time to spend in the middle. कल तो बत्तीसवें तैंतीसवें ओवर में आए थे वो, तो लेट्स होप कि जल्द से जल्द जो है उनका जो पुराना वाला फॉर्म जो आईपीएल में उन्होंने दिखाया था, जिसके बाद हम हम सबने कह दिया था कि वो पुराना धोनी लौट आया है, धोनी इज़ बैक, तो लेट्स होप टाइमली आ जाएं
हाँ। धोनी is back
नहीं, विराट को तो धोनी पे भरोसा है, सेलेक्टर्स को भी धोनी पे भरोसा है, हिंदुस्तान को भी धोनी पे भरोसा है, हमको भी भरोसा है, आपको भी भरोसा है।
वर्ल्ड कप से पहले, वर्ल्ड कप में वो भरोसा ही है।
लेकिन सवाल ये है कि क्या वही वाला भरोसा खुद धोनी को अपने पे रह गया है? कल जिस तरह से स्ट्रगल कर रहे थे, कल भी जिस तरह से स्ट्रगल कर रहे थे, कल ही नहीं कल भी, और जिस तरह से वो आउट होकर जा रहे थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज जो थी वो तो बहुत कुछ कह रही थी।
और जिस तरीके से आउट भी हुए, वो कम्प्लीटली आउट बीटन जिसे हम कहते हैं कि समझ ही नहीं आया, कुछ पता ही नहीं चला जो स्लोअर वन था। तो थोड़ी दिक्कतें तो हैं शायद, इसीलिए सनी सर ने, सुनील गावस्कर सर ने कहा था कि उनको खेलना चाहिए, डोमेस्टिक भी ज़्यादा से ज़्यादा खेलनी चाहिए जो भी मैचेस थे, जो उन्होंने हालांकि मना कर दिया था क्योंकि वो कह रहे थे टीम का बैलेंस शायद बिगड़ जाएगा जो उनकी टीम झारखंड की टीम थी। सुनील सवाल?
मनीष त्रिपाठी कह रहे हैं Surya Kumar is one batsman who can bat lower and low, मतलब
मनीष कुमार, मनीष कुमार का सवाल।
आज उन्होंने रन बनाए सूर्य कुमार ने, बड़े लंबे लंबे छक्के मारे आज फिरोज शाह कोटला में।
कितने खिलाड़ी दिखते हैं, मतलब एक तरह से आप देखना शुरू करते हो, मैं आपको पचास खिलाड़ी दिख जाते हैं कि अच्छा ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है।
सूर्य कुमार यादव बड़े शानदार उन्होंने बैटिंग करी आज। ईशान किशन ने भी रन बनाए। ईशान किशन की तो अब कोई लोग बात ही नहीं कर रहे, तो ईशान किशन ने रन बनाए, शुभमन ने रन बनाए, सूर्य कुमार यादव ने शुभमन के साथ अच्छी पार्टनरशिप करी।
बात ही नहीं करते वो भी,
रन सब बना रहे हैं। अब वक्त वही बात है कि आप कितने लोगों को टेस्ट कर लोगे और कितना आप करना चाहते हो।
क्योंकि मैच बचे हैं सिर्फ सोलह।
मेन है टीम मैनेजमेंट किनको टेस्ट करना चाहती है और
दिखते तो बहुत सारे हैं, दिखते तो बहुत सारे हैं, लेकिन जौहर दिखाता कमी है कोई, मतलब मध्य क्रम में टॉप तीन को छोड़ दीजिए तो टाइम टाइम फिक्स वाला ही मामला है।
चलिए सुनील एक आखिरी सवाल,
प्राइज इज गॉड पूछ रहे हैं कि why not Washington Sundar for West Indies left hander.
कौन?
क्या क्या नाम था इनका?
Price is God.
Price is God. वो कह रहे वॉशिंगटन सुंदर जो एक टाइम पे थे भी limited over scheme of things में, वो अभी क्यों नहीं है, और वो कह रहे कि शायद वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक अच्छा ऑप्शन हो सकते थे।
हम्म, हो तो सकते थे, अब वही सिलेक्टर्स
अब वही क्योंकि स्पिनर्स वाले में तो बहुत तगड़ी फाइट है सर। अब आपको पता है कि युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव आपके वो, हाँ, और प्लस रविंद्र जडेजा भी वहां पर, अब उन्होंने भी जिस तरीके से कमबैक किया है, तो इसलिए स्पिनर्स वाले स्लॉट में बहुत डिफिकल्ट।
रविंद्र जडेजा भी हैं, और जब कभी शॉर्टर फॉर्मेट में कोई मौका मिलता है तो अक्षर पटेल को बुला लिया जाता है फिर।
हाँ,
मनोज शुक्र मनाइए कि मतलब गेंदबाजी माना कि भारत कल मैच टाई ही करा पाया और पिछले उसके पिछले मैच में भी भारत ने 300 से ज़्यादा रन बनवा दिए थे, लेकिन फिर भी गेंदबाजी आपके लिए कंसर्न नहीं है।
कंसर्न हम्म नहीं है क्योंकि भुवी बुमराह आएंगे।
वंस बुमराह बिल्कुल और
और जो आ भी गए उनको वापसी भी इसीलिए कराई गई क्योंकि उनको पता चला कि शायद अब इस वेस्ट इंडीज से अभी पहला मैच आप जीते ज़रूर, दूसरा मैच टाई हो गया है, लेकिन आगे गेंदबाजों पर शायद या तो उतना भरोसा नहीं रहा हुआ भुवी बुमराह को वापस।
कंसर्न बीच वाली कड़ी ही है, बीच वाली कड़ी जिसको क्रिकेट के लोग मध्यक्रम को टीम की रीढ़ की हड्डी कहते रहे हैं। जो जो लोग कहते रहे होंगे तो कुछ तो सोच के कहते होंगे विशेषज्ञ जिन्होंने क्रिकेट खेले हैं, दिग्गज लोग, कि रीढ़ की हड्डी होती है किसी भी टीम की मिडिल ऑर्डर।
मिडिल ऑर्डर
वो मिडिल ऑर्डर कौन जाएगा पता ही नहीं है, कौन खेलेगा पता नहीं है, खेलेगा या खेल खराब करेगा कुछ नहीं पता। क्योंकि एक दिन पहले तक बात हो रही थी कि टॉप ऑर्डर को मौके ही नहीं मिलते, मिडिल ऑर्डर को मौके नहीं मिलते तो वो क्या करें, टॉप तीन ही बना देते हैं, लेकिन कल तो मौके थे सबके पास। सो
चलिए बड़े बड़े सवाल हैं जो भी हैं इंडियन क्रिकेट के सामने 2019 वर्ल्ड कप से पहले। सिर्फ़ 16 मैचेस रह गए हैं। आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ा कंसर्न क्या है? आप कमेंट्स में कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिए, हम उस पर भी डिस्कस करेंगे। और स्पोर्ट्स तक अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। थोड़ी देर में आपको केदार जाधव का जो आज इंटरव्यू हुआ है, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जहाँ पर उन्होंने सिलेक्शन में बात की है, वो लाएँगे।
साथ ही साथ अपनी रिहैब के बारे में भी बात करी, किस तरह से खिलाड़ी जो बार बार अगर इंजर्ड हो जाते हैं तो वो वो उन्होंने
आपने इंटरव्यू किया है आज?
प्रेस कॉन्फ्रेंस
बोला कि मैं अभी इस समय, अभी उनको जब सिलेक्शन का जब पता चला तो ऑब्वियसली वो काफ़ी डिसअपॉइंटेड थे, तो बात करेंगे वो बाद में कभी, लेकिन अभी फ़िलहाल नहीं, लेकिन उन्होंने जो कहा वो ज़रूर आप सुनिएगा।
वो ज़रूर। तो सारी अपडेट्स के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पे स्पोर्ट्स तक हमारा चैनल, फेसबुक पे भी स्पोर्ट्स तक का पेज है, वहाँ पे आप लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। इंस्टाग्राम पे स्पोर्ट्स तक ऑफिशियल वो हैंडल है, वहाँ पर तमाम अपडेट्स, सारी न्यूज़ अपडेट्स जो होती हैं वहाँ पर भी अपलोड होती हैं। तो आप सारे प्लेटफॉर्म से प्लीज़ हमें फॉलो कीजिए और आपसे मिलते हैं बहुत जल्द।